जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर चिंतामणि। कवि चिंतामणि से संबंधित बहुत ही यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। तो यहाँ पर आपके लिए एक चीज़ और है, सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप आप डाउनलोड कर लें। यहाँ पर सप्ताह में दो दिन free test series twenty twenty test series यहाँ पर फ्री होती है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में। और यहाँ पर हिन्दी साहित्य का संपूर्ण कोर्स भी उपलब्ध है और टेस्ट सीरीज भी हिन्दी साहित्य की उपलब्ध है। बहुत ही कम दामों में अभी जो है ऑफर चल रहा है, तो self study classes app download कर लें प्ले स्टोर से। और चिंतामणि जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि चिंतामणि किस काव्यधारा की कवि है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है चिंतामणि किस काव्यधारा की कवि है, तो आपका राइट आंसर है रीतिबद्ध, आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है कि अधिकतर विद्वान चिंतामणि का जन्म किस वर्ष में मानते हैं, ये बताना है। अधिकतर विद्वान चिंतामणि का जन्म किस वर्ष में मानते हैं, तो आपका राइट आंसर है 1609 ईस्वी में, 1609 ईस्वी में मानते हैं, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन पूछा है कि रीति ग्रंथों की अखंड परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली आई, यह किस इतिहासकार ने लिखा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामकुमार वर्मा, रामचंद्र शुक्ल या बच्चन सिंह। तो रीति ग्रंथों की अखंड परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली आई, यह जो लिखा है वह लिखा है रामचंद्र शुक्ल जी ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार रीतिकाल के प्रथम कवि हैं पद्माकर हैं, मतीराम हैं, चिंतामणि हैं या केशवदास हैं। रीतिकाल के प्रथम कवि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार वह हैं चिंतामणि, तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। चिंतामणि किस शासक के आश्रय में रहते थे? शाहजी भोंसले या दारा दारा शिकोह या फिर शाहजहां या उपरोक्त सभी। तो चिंतामणि जो है उपरोक्त सभी के आश्रय में रहते थे, ये यहाँ पर उपरोक्त सभी राइट आंसर है, विकल्प नंबर चार राइट आंसर होगा। काव्य के सभी अंगों का निरूपण का मार्ग सबसे पहले किसने चलाया था? काव्य के सभी अंगों का निरूपण का मार्ग सबसे पहले किसने चलाया था? पद्माकर, मतीराम, चिंतामणि, केशवदास। तो आपका सही आंसर है चिंतामणि, आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। चिंतामणि के भाई थे मतीराम, जटाशंकर, भूषण या उपरोक्त सभी। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर है चिंतामणि के भाई थे तो उपरोक्त सभी, मतीराम, जटाशंकर, भूषण यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आठ पूछा है चिंतामणि ने किस उपनाम से भी रचनाएं लिखी है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, लालमणि, काव्यमणि या फिर रसमणि या नीलमणि। तो चिंतामणि ने किस उपनाम से रचनाएं लिखी हैं? तो लालमणि आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर क्या पूछा है? तो क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर पूछा है कि, कि चिंतामणि की प्रसिद्ध रचना जिसमें काव्य के सभी रूपों का वर्णन मिलता है, काव्य विवेक में या कवि कुल कल्पतरु में या रसविलास में या श्रृंगार मंजरी में। तो वह रचना कौन सी है काव्य के सभी रूपों का वर्णन मिलता है जिसमें? तो वह है कल्प कवि कल्पद्रुम आपका कवि कवि कुल कल्पतरु होगा यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर सी राइट आंसर यहाँ पर है। चिंतामणि की रचना कवि कुल कल्पतरु का रचनाकाल क्या है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस। और ये जो क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि ये इस प्रकार का क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि कवि कुल कल्पतरु किसकी रचना है, तो चिंतामणि की है। इसका रचना काल पूछा है तो पंद्रह सौ सॉरी सोलह सौ पचास इसका रचना काल माना जाता है ईस्वी। चिंतामणि का जन्म कहाँ हुआ, तो इनका जन्म बताना है तो क्वेश्चन नंबर 11 है और 11 का राइट आंसर होगा चिंतामणि जी का जन्म पूछा है तो दौलतपुर, रायबरेली दौलतपुर आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सॉरी यहाँ पर इनका होगा तिकवापुर, तिकवापुर आपका होगा, तिकवापुर कानपुर यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर, बी नहीं है यहाँ पर, तिकवापुर कानपुर आपका राइट आंसर है। चिंतामणि के काव्यों की भाषा क्या है? परिष्कृत ब्रजभाषा है, ग्राम्य ब्रजभाषा है, ठेठ ग्राम्य अपभ्रंश है, परिष्कृत अवधि है। तो चिंतामणि के काव्यों की भाषा की बात करें तो परिष्कृत ब्रजभाषा है, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सी रचना चिंतामणि की नहीं है? रसमंजरी, रसराज, काव्य प्रकाश या फिर रामायण। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो आपका सही आंसर है रसराज, विकल्प नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही। चिंतामणि ने कवि कुल कल्पतरु की रचना में किन आचार्यों के ग्रंथों से सहायता ली है, ये बताना है। चिंतामणि ने कवि कुल कल्पतरु की रचना में किन आचार्यों की ग्रंथों से सहायता ली है, तो यहाँ पर राइट आंसर उपरोक्त सभी, यानी कि मम्मट, धनंजय और विश्वनाथ जो आचार्य हैं इनके ग्रंथों से सहायता ली है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछा है चिंतामणि का निधन कब हुआ, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए चिंतामणि का निधन बताना है और अधिकतर विद्वानों ने चिंतामणि का जन्म माना है कितना, 1609 माना है इनका जन्म, और इनका निधन कब हुआ, निधन पूछा है तो सोलह सौ पचासी ईस्वी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह पूछा है इनमें से कौन सी रचना रीतिकाल की विशेषता नहीं है, कौन सी रचना है वह रचना आपके लिए बताना है, तो आपका राइट आंसर है सॉरी यहाँ पर रचना नहीं है, हाँ इनमें से कौन सी रीतिकाल की विशेषता नहीं है पूछा है, तो नहीं पूछा है, विशेषता नहीं है, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर सी अपभ्रंश भाषा में रचनाएं, ये यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर है, अपभ्रंश भाषा में रचनाएं, ये जो विकल्प नंबर सी है वह आपका सही आंसर होगा। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर, तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करना है और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। यहाँ पर आपको सप्ताह में दो दिन जो है फ्री ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज आपके लिए कराई जाती है और यहाँ पर संपूर्ण कोर्स भी आपके लिए हिन्दी साहित्य का यहाँ पर सेल्फ स्टडी क्लासेस में है, जहाँ पर ऑफर चल रहा है। और यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज भी है हिन्दी साहित्य की और यहाँ पर आपको ये सब जो है कम, बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में। तो डाउनलोड करिए self study classes app play store से और अपनी तैयारी को मजबूत बनाएं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।